अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to Dastarkhwan. आज हम बनाएंगे Christmas cake, plum cake कहते हैं इसे। ये देखिए, ये हमने बाउल लिया। अब हम इसमें ये काजू one third cup, one third cup किशमिश, काली किशमिश और ये गोल्डन किशमिश और बादाम सब हम इसमें डाल देंगे। अब ये पान वाली चेरी, टूटी फ्रूटी, ग्रीन और रेड कलर की चेरी को हमने कट कर लिया है। अब हम इसको भी डालकर मिक्स कर देंगे और ये ऑरेंज जूस इसमें हम भिगाएंगे। एक कप ऑरेंज जूस लिया हमने, थोड़ा सा और लेंगे और इसको हम दो घंटे के लिए भिगाएंगे। आपके पास टाइम हो तो आप ओवरनाइट या दो तीन दिन के लिए भिगा सकते हैं, ये ख़राब नहीं होते हैं। ये देखिए इस तरह से। और अब हम इसे ढककर रख देंगे। आप जितना ड्राई फ्रूट्स डालना चाहें उस हिसाब से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं, ना बहुत ज़्यादा ना बहुत कम। अब ये Cake टिन में हमने बटर पेपर लगा दिया ग्रीस करके। अब हम इसको साइड रख लेते हैं। और ये हाफ कप हमने पिसी हुई शक्कर ली और सिक्स टेबल स्पून मेल्टेड बटर, इसको हम मिक्स करेंगे। आप पिसी हुई शक्कर ही लीजिए या बारीक शक्कर जो आती है आप उसको यूज़ कीजिए, मोटे कण की शक्कर जल्दी नहीं घुलती है। अब ये हमने एक कप मैदा लिया और इसमें हम दो चुटकी लौंग का पाउडर, अब हम वन फोर्थ टी स्पून दालचीनी पाउडर लेंगे और एक चुटकी हमने जायफल का पाउडर लिया और ये हाफ टी स्पून सोंठ पाउडर है, हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा और वन टीस्पून हम लेंगे बेकिंग पाउडर। इन सबको हम छान लेंगे। ये देखिए, और इसमें हम जो शक्कर और बटर हमने मिक्स किया था उसको ऐड कर देंगे और मिक्स कर लेंगे। ये अब ये वेनिला एसेंस है हाफ टी स्पून और ये हमने सारे ड्राई फ्रूट्स और चेरी इसमें मिक्स कर दी। आप थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा, अगर जूस ज़्यादा होगा तो फिर वो बैटर गीला हो जाएगा, इसलिए आप थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा, इतना जूस लग जाएगा। ये वन थर्ड कप हमने कोको पाउडर भी इसमें ऐड कर दिया। वन कप दूध लिया, पर इसमें हाफ कप ही लगेगा, थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें ऐड करेंगे। कट और फोल्ड करके इस तरह से मिक्स करना हमें, इसे फेंटना नहीं है, ये फेंटा नहीं जाता बहुत। और दो चुटकी नमक है।
ये सब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करके इसको हम मिक्स करेंगे। ये देखिए थोड़ा सा दूध और लगेगा। अब इसकी कंसिस्टेंसी एकदम सही हो रही, ना इसको बहुत गाढ़ा रखना है, ना बहुत पतला रखना है। ये देखिए इस तरह से ये इतना रहेगा। अब हम इसको Cake टिन में पोर कर देते हैं। ये हमने पोर कर दिया। ये इस तरह से इसमें जितने भी एयर होगी वो निकल जाएगी। ये ड्राई फ्रूट्स में हमने दो चुटकी मैदा मिला लिया है और ये ड्राई फ्रूट्स हम ऊपर से डालेंगे तो ये नीचे बैठेंगे नहीं। अगर हम मैदा नहीं मिलाते तो ये चेरी और ड्राई फ्रूट सारे नीचे बैठ जाते हैं। अब हम इसको ऊपर से लगा देंगे। ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। ये Cake खाने में बहुत टेस्टी होता है। आप christmas के अलावा भी इसको बना सकते हैं और बहुत जल्दी बनता है। ये हमने पतीला चढ़ा दिया था। दस मिनट के लिए हमने इसको प्रीहीट कर लिया है और इसमें हमने रिंग रख दी। आप आसानी से पतीले कढ़ाई में Cake बना सकते हैं। ओवन नहीं है तो। ये देखिए, दस मिनट ये फुल फ्लेम पे रहेगा। दस मिनट के बाद हम फ्लेम स्लो कर देंगे। पैंतीस से चालीस मिनट में ये Cake हो जाएगा। अगर ना हुआ हो या टाइम लगे तो आप इसको पाँच दस मिनट के लिए और पका सकते हैं। या फ्लेम पे चढ़े रहने दीजिए, स्लो फ्लेम पे। अब ये देखिए, टूथपिक हमने डाल के देखा, ये हो गया है, चिपक नहीं रहा है, इसका मतलब ये हो चुका है। अब हम इसको निकाल लेंगे और 10 मिनट इसको रेस्ट करने देंगे। उसके बाद हम बटर पेपर से इसे अलग करके चेक करेंगे। ये देखिए, ये जो क्रैक्स दिख रहे हैं, ये आ जाते हैं इस Cake में। इससे आपका Cake ख़राब नहीं होगा। ये दस मिनट हो गया था। इससे ज़्यादा देर हमें इसको नहीं रखना है, नहीं तो मॉइस्चर आ जाता है नीचे। ये देखिए, ग्रीसिंग अच्छे से हुई थी तो बटर पेपर आसानी से निकल जाएगा। आप बहुत ज़्यादा ग्रीसिंग मत करिएगा, वो भी फिर चिपक जाता है उसमें Cake में, और बहुत कम करने से भी Cake अच्छे से नहीं निकल पाता। ये देखिए कितने अच्छे से पूरा बटर पेपर निकल गया है।
और Cake कितना शानदार दिख रहा है। अब हम इसे पलट लेंगे। ये इस तरह से। और ऊपर से ऑरेंज जूस लगा देंगे। ऑरेंज जूस से ये सॉफ्ट और मॉइस्चर इसमें बना रहेगा। ये देखिए। इसलिए अगर आपके पास हो तो आप इसको ज़रूर लगाइए। बहुत ज़्यादा भी नहीं, ना बहुत कम। आप अपने हिसाब से ऑरेंज जूस इसमें ब्रश से लगा दीजिए। ये देखिए, अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। कटिंग करने से पहले आप 10 मिनट फ्रिज में रख सकते हैं। कटिंग बहुत अच्छे से होगी Cake की। कि कितना शानदार Cake लग रहा है। आप बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। यह हमारा शानदार Cake बनकर तैयार है।